हे गाईज, वेलकम तो देव हूमी करियर पॉइंट तो देखे हमारी एक सीरीच चल लए थी पहले हमने पढ़ा गरवाल में आम जन सभाएं उसके बाद हम टॉपिक डिसकस के आभी लाश्ट वीडियो आये थी गरवाल में जातिय सभाएं तो जातिय सभाएं के पहले अध्याई में हमने पढ़ा सरोला सभाएं आज इसका पार्ट टू है जिसमें हम जानेंगे छेत्रिय सभाएं के बारे में छेत्रिय सभाएं में जो महत्तपूर फैक्ट थे इससे जुड़े हुए क्या थे च्छत्रिय सभा की स्ताफना क्यों की गई ठीक है क्यों इसकी जरूरत पड़ी सभी इन फैक्टों पर डिसकस करने वाले हैं आज के इस वीडियो में इससे पूरो बदाना चाहूंगा फैंस अभी तक जो भी लोग नए है चैनल पर जिन लोगों ने चैनल को सस्क्राइब नह चामो ठीक है तो अच्छे से सभी चीजा डिसकस करते हैं चले सुरू करेंगे देखेंगे च्छत्रिय सभा और इस सीरीज आपको कैसी लग रहे है प्लीज इस बारे में भी कमेंट करें ठीक है तो देखें जैसा कि हम आमोमन हर वीडियो में बात करते हैं हर किसी सभा का एक सरोला सभा लेकिन वो सरोला सभा क्या हुआ ब्रामर्त की सीमीद रही इसको देखते हुए कहने कि चत्रिय और जो बैश्य थे और अन्य जातियां थी वो विचलित हुई कि एक कम्यूनिटी बन रही है लेकिन दूसरी कम्यूनिटी का कोई खयाल नहीं रखा जा रहा है तो इसको देखते हुए गडवाल संभाग में 1919 में चत्रिय सभा की स्थापना हुई थोड़ा विस्तार से चल्चा करेंगे और ध्यान से सुनेगा काफी मजा आएगा आपको चत्रिय सभा 1919 मैंने आपको एक वीडियो में बताय था प्रथम विश्वयुद्ध 1914 में सुरू अन्यकास्टों को भी जगर नहीं दी जाती थी केवल चत्रियों को ही भर्ती किया जाता था और चत्रिय लोग काफी भादूर थे उनका रंग कोशल अध्भुत था इसको देखते हुए अंग्रेजी हुकूमत को लगता था कि इनको सम्मानित करना चाहिए इनको आगे लान चाहिए लेकिन प्रमोशन के लिए अटक जाते थे छत्रिय लोग सेना में उनका प्रमोशन नहीं हो पाता था जाद इसे जादा उनके ओडिनरी रैंक ही यहां पर सब्मीट हो पाती थी जैसे मां बात करूं हवलदार जेसियो मतलब सूबेदार या सूबेदार मेजर तकी बन पाते थे ओपिसर रैंक नहीं ले पाते थे क्योंकि एजुकेशन निल थी तो इसी को देखते हुए 1919 में जो सिय नेगी वो प्रताप सिय नेगी और कुछ विशिष्ट अन्य जन थे इनके माइन में विचार है क्योंना एक सभा बनाई राई राई च्यत्रिय सभा और इ सरोला सभा जेसी सभा इस्तापित कर रहा है हमको बिल्कुल वन्चित कर रहा है अपने से उन लोगों को भी हम दिखा से कि हम मैं क्या बात है क्योंकि बिल्टीश उकूमत उसमें आप साब साब बोलना चाहूंगा यहां पर जितने भी फैक्स मिलते हैं वह ब्राम मंगल से चैत्रियों को सपोर्ट करती थी क्योंकि वो उनकी बेसिक नीट थे क्योंकि सेना के सेना के द्वारा ही तो उन्होंने विश्व एद्धु में पर्चम लह रहा है था अपना उनीस्व और उसी टमें गर्वाल जो रेजिमेंट थी उसको रोयल का खिताब भी दिया गया रोयल वहाँ पर इनको मौका नहीं मिल पा रहता है तो इस वज़े से जो छत्रिय सबा स्थापित हुए कब उनीस उनीस में पहला की पॉइंट किसने स्थापित की जोस्यानेगी वह प्रताप शियानेगी ने ठीक है पर जोस्यानेगी जो स्वयम ही एक तैसिलदार थे अब इसका और दूसरा सरवला सबा अपने हित में काम कर रही थी और जितने भी उसमें करवाल में पार साला है थी या जो स्कूल थे वहाँ पर भ्रहमल वर्ग के ही बालक ज्यादा शिक्ष्या अरजित कर रहे थे ठीक है छत्रियों को कम मौका मिल ला था तो इसको देखते हुए भी क अंनिसो चोदम है क्या ओज़वा विश्व्यद्ध हुव और इनवीस्या गरवाल श्रींगर में एक रहा गया भव्या समारो रहे इन तींस मार्च का ये दिन था श्रींगर गरवाल में एक भव्या समारो रहा Аट τैनों क्यों एक प्राथम प्रश्व? गरवाल मंडल में अंगरी जो ने अपने सौ वर्च पूरे कर ले थे साषन के तो इन सो वर्चो को कम्प्लीट करने के लिए और प्रथम विश्वय विद्ध में इंगलेंड की गौरवपूंग विजय हेतु इनों एक समारो आयुजीत किया लेकिन सबसे रोचक बात यह रही को वो ही को संभर बैठे होता है उनकी जगागा पर एंस्दर में जो तत्कालिन कमिश्णर था कमिश्णर विंडम उसने एक लाइन बोली थी जो कि महतोपोण है जिनके सम्मान में यह अधिवेशन है वो तो कहीं दिखाई ही नहीं दे रहे हैं यह लाइन थी कमिश्णर विंडम की 30 मार्चों 2020 को ठीक है तो इसके बाद थोड़ा और तेज हो इनका महतोपोण है चत्रिय वीरपत्र थीक है 1922 में सुरू हुआ यह पक्षांक था पक्षांक मतलब महने में दो बार आता था ठीक है और इसके जो संपादक थे प्रताप्षय नेगी जो स्वयम ही वहाँ पे रह चुके थे किसके चत्रिय शभा के संस्तापना में महतोपो सस्वर के साथ जो अहीत हो रहे थे उसमें उनको मौका नहीं मिल पार था प्रमोशन नहीं हो पारे थे सरकारी नौकरियों में उनको मौका ने मिल पार था कम डिजूकेशन के उनज़ता है इसको देखते हो टेखे गड़वाल में दो इसNG नातक हो ए 152 शालिंद सिय परवा जोद्षिया नेगी महत्वपूव हैं और देखिए जोद्षिया नेगी हैं तैसिलदार रह चुके थे मैं बता रहा हूं आपको ये भी छेत्रिय वर्गिस से मैं बोल सकता हूं पहले तैसिलदार पत्तक पहुंशने वाले बैखती थे और देखिए बेगार समस्या के हल के ल मतलब बिना मजदूरी का भुकतान किये हुए कार्य करवाते थे इस्थाने लोगों से अंग्रेजी हुकमरान ठीक है तो इसका विरोध किया और इसको देखते हुए कुली एजंसी की स्ताफना की थी जोश्या नेगी ने और इन्होंने रेट भी तही किये थे मतलब जो हम स परता के खिलाब एक साब से आवाज उठाने के लिए तो आपको इतना याद रखना है की पॉइंट यह बनना है इसमें कुली एजंसी 1908 की स्ताफना किसने की थी 1908 में स्ताफना हुए जोश्या नेगी दौरा तो यही था बस छत्रिय सभा मैं बता चुका हूँ चत्रिय इन्होंने अद्भुत वीलता का प्रचाई दिया था हमेशा सेना में और इसी को देखते हो बिटीस इन से काफी खुशते तो अपने पोजीशन के लिए अपने समाज में ससक्तिकरण के लिए अपने लोगों को सिक्षित करने के लिए यह सभा इस्तापित हुई थी छत्रि गों में यह इसका एक रीजन रहा एक में पॉइंट रहा वीक पॉइंट रहा ठीक है अब थोगा आगे बढ़ेंगे दिखिए और 1920 तक 1929 में स्तापना हुई और 1920 तक इसके चार जगन नहीं समीतिया खुल गए थी कड़वाल छेत्रिय सभा की चमोली चक्राता सिमला और ल सकता है सिधे कोश्यन बन सकता है यू के पीसे की लियाद से मैं कोश्यन बना रहा हूं कि 1920 में किन जगहों पर छेत्रिय सभा की समीति स्थापित की गई थी तो चार चार के वो पेर दे सकता है तो यह चार आपने अच्छे से याद रखने है चमोली चक्राता सिमला लाहोर और अगले चार देगा तो आपने समझना पड़े गाए तो अच्छे से इसको याद रखें ठीक है तो गाइस बस यह है अगले अंक में अब हम पढ़ेंगे गरवाल चैत्रिय चात्रवर्ति त्रश्ट जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं जो गरवाल चैत्रिय सभा है इस और बने रहें देव भूमी करियर पॉइंट के साथ और अगर आपके कोई भी इस्यू होते हैं तो आप हमें हमारे फेस्बूक पेज पे मुझे परस्नली मैसेज कर सकते हैं आपके सभी मैसेज का मैं उत्तर दूंगा हो सके तो कमेंट का भी मैं उत्तर देनी की कोसिस करता ह लेकिन काफी कमेंट होने के वज़े से पॉसिबल नहीं रहता ठीक है तो अच्छे से मेहनत करें अगले अंक का इंतजार करें गर्वाल चैत्रिय चात्र वुल्ति ट्रस्ट मिलेंगे नेक्स अंक में जय हिंद वंदे मात्रम